Hello and welcome back guys. So guys, इस वीडियो में हम लोग odd number and even number print करना सीखेंगे, कैसे हम लोग java में odd number and even number को प्रिंट करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले हम लोग चलते हैं एंड ऑड नंबर को प्रिंट करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले हम लोग एक क्लास बनाएंगे। क्लास का नाम हम लोग देते हैं ऑड एंड ब्रेसेस के अंदर हम लोग लिखेंगे public static void main and bracket के अंदर एक स्ट्रिंग रहेगा एंड ब्रैकेट को हम लोग क्लोज कर देंगे। ब्रेसेस के अंदर हम लोग for loop का यूज करके ऑड नंबर को प्रिंट करेंगे। तो ब्रैकेट के अंदर हम लोग एक इंटीजर टाइप का वेरिएबल बनाएंगे जो कि i equal to one से स्टार्ट होगा। I is less than and equal twenty तक के नंबर के बीच में हम लोग ऑड नंबर को प्रिंट करेंगे एंड सेमीकॉलन देते हैं। I equal to i plus two. हम लोग ऑड नंबर प्रिंट करने के लिए एक हम लोग कंडीशन देंगे i equal to i plus two. जब i plus two होगा तो नंबर्स ऑड नंबर प्रिंट होगा। तो सो गाइस, हम लोग ऑड नंबर प्रिंट करने के लिए ब्रेसेस के अंदर हम लोग लिखेंगे system dot system dot out dot print and bracket के अंदर हम लोग लिखेंगे डबल कोट के अंदर हम लोग एक स्पेस देंगे कि नंबर्स के बीच स्पेस हो एंड प्लस लगा के हम लोग आई को प्रिंट करेंगे एंड बाहर एक सेमी कॉलन लगा देंगे। सो गाइस, इसे हम लोग सेव करते हैं और चलते हैं और इसे हम लोग अपने प्रॉम्प्ट कमांड में रन करते हैं। सबसे पहले हम लोग इसे क्लियर कर लेते हैं। हम लोग इसे पिछले वीडियो में देखा था। सो गाइस, सबसे पहले हम लोग फाइल को कंपाइल करेंगे। फाइल को कंपाइल कराने के लिए लिखेंगे java c and file p five dot java. File compile होगा। फाइल कंपाइल होने के बाद हम लोग लिखेंगे java एंड क्लास का नाम हम लोग देंगे ऑड। गाइस, फाइल कंपाइल होने में थोड़ा टाइम होता है। कोड एरर तो नहीं है, कोड कोई एरर नहीं है। फाइल कंपाइल हो चुका है एंड फाइल को हम लोग रन करेंगे java एंड क्लास का नाम देंगे ऑड एंड इंटर करेंगे एंड कोड रन होगा। सो गाइस, यहाँ पे कोड रन हो चुका है one three five seven nine eleven, यानी कि यह एक और नंबर हम लोग ने एक और नंबर प्रिंट किया। सो गाइस, हम लोग एक इवन नंबर को भी प्रिंट करेंगे इस वीडियो में। तो so guys, even number print करने के लिए हम लोग एक क्लास बनाते हैं। क्लास का नाम हम लोग दे देंगे इवन। सो गाइस, सबसे पहले हम लोग इसे कमेंट कर लेते हैं।
Code comment हो गया और हम लोग एक एक कोड लिखते हैं। हम लोग एक क्लास बनाएंगे, इसमें इवेन नाम का इवेन नाम का क्लास बनाएंगे एंड सेम कोड होगा public static void main and bracket के अंदर एक स्ट्रिंग रहेगा, स्ट्रिंग ए एंड एक for loop का हम लोग यूज करेंगे। for loop का यूज करेंगे तो एक इंटीजर टाइप का वेरिएबल बनाएंगे जो कि I equal to हम लोग टू से स्टार्ट करेंगे क्योंकि हमें इवन नंबर प्रिंट करना और ट्वेंटी तक के नंबर में हम लोग इवन नंबर को प्रिंट करेंगे। सो गाइस यहाँ पे आई आई प्लस टू होगा, i plus two and bracket हम लोग क्लोज कर देंगे। सो गाइस यहाँ पे system dot out dot print i को हम लोग प्रिंट करेंगे। सो गाइस हम लोग इसे सेव करते हैं और चलते हैं इसे रन करते हैं। सबसे पहले फाइल को कंपाइल कराएंगे। फाइल को कंपाइल करने के लिए लिखेंगे java c p five dot java. File compile होने में थोड़ा टाइम लगता है। उसके बाद हम लोग लिखेंगे java एंड क्लास का नाम देंगे even. So guys file compile हो चुका है, लिखेंगे java एंड हम लोग क्लास का नाम देंगे इवन एंड इंटर करेंगे। सो गाइस यहाँ पर इवन नंबर प्रिंट हो चुका है दो दो four six eight ten twelve. So guys यहाँ पे इवन नंबर प्रिंट हुआ है। सो गाइस हम लोग थोड़ा सा चेंज किए थे, यहाँ पे इवन नंबर प्रिंट करने के लिए एक इंटीजर टाइप का वेरिएबल टू लिए थे और एक ऊपर में हम लोग देखे थे ऑड नंबर प्रिंट करने के लिए इंटीजर टाइप वेरिएबल हम लोग वन लिए थे। सो गाइस I hope आप लोग का यह कोर्स आया होगा। सो गाइस यदि आपको यह वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड वीडियो को लाइक करें। सो गाइस हम लोग चलते हैं और अपने नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। See you guys next time.